Hello friends, welcome back to my channel. फिर से एक नई रेसिपी लेकर आई हूँ। आज का रेसिपी है anda curry, वो भी Restaurant Style में। यहाँ पे पाँच उबला हुआ अंडा लिया है और यहाँ पे मैं दो लोगों के लिए anda curry बना रही हूँ। तो फ्रेंड्स चलिए स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे मैंने धनिया जीरा पाउडर एक चम्मच लिया है, मिर्च पाउडर एक चम्मच, गरम मसाला एक चम्मच और चिकन मसाला आधा चम्मच, नमक, पंद्रह से बीस लहसुन, एक टुकड़ा अदरक, टमाटर, प्याज और पाँच उबले अंडे। यहाँ पे अदरक और लहसुन और एक मीडियम साइज़ का टमाटर लिया है। यहाँ पे दस से बारह गोल मिर्च लिया है, इसे हमने पीस लिया है, आप देख सकते हो। यहाँ पर मैंने गैस चलाया, कढ़ाई रखा है और सभी अंडे को हम इसमें कट कर देंगे। मैंने फॉर्क लिया है, आप चाकू का भी इस्तेमाल कर सकते हो। और अंडा जब भी आप तेल गर्म हो जाए तभी अंडे को डालना है, नहीं तो अंडा सड़ सकता है और अच्छे से फ्राई नहीं होगा। तो इसलिए जब तेल गर्म हो जाए तभी अंडे को आप कट करके उसमें डालिए। सारे अंडे मैंने इसमें डाल दिया है। तुरंत आपको नमक डाल देना है। नमक डालने से क्या है, अच्छा फ्राई होगा और अंडे के अंदर तक नमक जाएगा तो खाने में बहुत टेस्टी लगेगा। मैंने यहाँ पे डीप फ्राई किया है अंडे को, आप देख सकते हो। और अंडे को हम निकाल लेंगे एक बर्तन में। आप इसे हाई फ्लेम पे अंडे को फ्राई कर सकते हो। आप देख सकते हो कितना गोल्डन कलर हुआ है। और यहाँ पे मैंने तेज़पत्ता डाला। हम यहाँ पे प्याज डालेंगे। प्याज को भी अच्छी तरह से फ्राई करेंगे।
तो फ्रेंड्स, यहाँ पे प्याज फ्राई हो गया है और मैंने तेल से साइड में कर दिया है। इसे भी हम मिक्सर में पीसेंगे, तभी हमारा anda curry रेस्टोरेंट जैसा होगा। तो फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं तेल से मैंने प्याज को निकाल लिया है। तेल थोड़ा भी आने नहीं देना है। अगर तेल आएगा तो आप जब भी आप मिक्सर चलाएंगे तो मिक्सर चलाने में बहुत प्रॉब्लम होगी, इस बात को ध्यान रखना है। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे मैंने प्याज को पीस लिया है। आप देख सकते हो प्याज का भी पेस्ट हो गया है, थोड़ा पानी डाल के पीसा है। अब यहाँ पे मैं प्याज तेल में डालूँगी। थोड़ा हमारा कढ़ाई गर्म हो गया इसलिए हम थोड़ा कम कर देंगे, लो फ्लेम रखेंगे। इसे हल्के हाथों से चलाएंगे। ऑलरेडी पहले से ही प्याज तो भुंजा हुआ है, टाइम नहीं लगेगा। और यहाँ पे मैंने लहसुन, अदरक और टमाटर, गोल मिर्च का पेस्ट बनाया था, वो डाल देंगे। इसे भी हम फ्राई करेंगे। फ्राई करने में टाइम नहीं लगेगा, जल्दी आपका होगा, क्योंकि पहले से ये सब कंप्लीट है प्याज वगैरह। अब जितने मसाले हमने रखा था वो सब मसाला बारी-बारी इसमें ऐड करेंगे। लो फ्लेम रखेंगे, हमें लो फ्लेम पे ही फ्राई करनी है मसाला। इस तरह से आपको चलाते ही रहना है। मैं हर एक वीडियो में बताती हूँ कि मसाला को चलाते रहना है। अगर मसाला थोड़ा भी जल जाती है तो जो हम सब्ज़ी या कुछ भी बनाते हैं तो उसका टेस्ट बहुत चेंज हो जाता है। देखिए मसाला फ्राई हो रही है। हल्का नमक डालेंगे इसमें, क्योंकि हमने जो अंडा फ्राई किया था तो नमक डाला था उसमें। अब यहाँ पे मैंने एक हरी मिर्च डाल रही हूँ मैं। अगर आप चाहे तो नहीं डाल सकते, अगर आपको मिर्च नहीं पसंद है तो आप नहीं डालें। तो इस तरह से हमें चलाते रहना है।
मसाला भूंज गया है, अब इसमें हम पानी ऐड करेंगे। अगर आप गाढ़ा खाते हैं तो गाढ़ा रखना है, या आप रसा इसका पतला बनाना चाहते हैं तो थोड़ा ज़्यादा पानी डालें। हाई फ्लेम कर देंगे, इससे क्या है जल्दी उबाल आएगी। तो इसमें उबाल आ गया है, आप देख सकते हो। इसमें अंडा ऐड करेंगे। जब आप anda curry खाएंगे तो आपको खुद बहुत टेस्टी लगेगा, क्योंकि जो इसकी जो ग्रेवी बनी है ना अंडे के अंदर अंदर तक पूरी जाती है। इसे ज़्यादा पकाना नहीं है, बस फाइव मिनट्स तक रखना है। फाइव मिनट्स हो गया है, आप देख सकते हो कितना अच्छा हुआ है। कलर भी इसका कितना अच्छा है, बहुत यमी और टेस्टी बनी है। तो फ्रेंड्स सब देखिए, तो ज़रूर आप ट्राई कीजिए और मुझे बताइए कमेंट करके कि कैसा लगा आपको। यहाँ पे मैं धनिया पत्ती से गार्निश कर दूँगी। यहाँ पे गैस बंद कर देंगे। और देखिए फ्रेंड्स कितना अच्छा बना है, कितना यमी, कितना टेस्टी बना है। तो आप ज़रूर ट्राई कीजिए। आपको आ, आज का रेसिपी कैसा लगा ज़रूर शेयर करें, आप लाइक करें। बस आपको अंडा फ्राई करते समय ध्यान देना है, कट ज़रूर लगाना है। अगर कप कट नहीं लगाएंगे तो आपके ऊपर वो तेल पड़ सकती है। तो ज़रूर आप लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करना ना भूलें।